तो hey guys welcome back to Kashmir University Point. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Kashmir University PG entrance की सिलेक्शन लिस्ट वो आउट हो चुकी है। अब सब बच्चों के मन में डाउट होगा कि एडमिशन प्रोसेस क्या रहने वाला है, डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए हमें, तो वही इस वीडियो में हम डिस्कस कर लेंगे। सो वीडियो को लास्ट तक देखना ताकि आपको पूरी बात जो है समझ में आए, ठीक है। सो अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, नोटिफिकेशन बेल होगी उसको भी ऑल पर सेट कर सकते हो। बाकी Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, उसको भी ज्वाइन कर लो। वहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट पी जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स होती हैं वो टाइम टू टाइम सबसे पहले पहुँचती रहती है, ठीक है। तो बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। सबसे पहले नोटिफिकेशन में क्या लिखा हुआ है कि जो आपका पीजी और अदर प्रोग्राम्स हैं उन सब की जो सिलेक्शन लिस्ट है आपको देखने को मिल चुकी होगी, ठीक है। सो अब यहाँ पे क्या है कि आपका एडमिशन प्रोसेस हालांकि स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। अब आपके एडमिशन में क्या होगा, सबसे पहले तो इन्होंने बोला कि जो भी रिजर्व कैटेगरी के अंडर स्टूडेंट्स आते हैं उनका जो वैलिड सर्टिफिकेट होगा, कैटेगरी सर्टिफिकेट होगा, वो वैलिड होना चाहिए, ठीक है। तो ये इंस्ट्रक्शन जो है वो जो आपके डिफरेंट कोऑर्डिनेटर्स होते हैं, डायरेक्टर्स होते हैं, हेड्स होते हैं, प्रिंसिपल्स होते हैं डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के, उनके लिए है। सेकंड जो है आपका नीचे लिखा गया था, admission of the candidates in sub is subjected to first of all production of all relevant original documents. अब आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जो है वो लेके जाने हैं। मार्क्स कार्ड हो गया जिसमें आपके क्वालिफाइंग यूजी का मार्क्स कार्ड, डोमिसाइल जो सर्टिफिकेट आपका, या फिर आपका अगर स्टेट सब्जेक्ट है वो भी आप लेके जा सकते हो, ठीक है। बाकी अगर हम आपको बात करें character and provisional certificate of the institution but sorry last attended, अगर आप क्लस्टर यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू से, क्लस्टर यूनिवर्सिटी ऑफ श्रीनगर से हो तो आपको उसका जो प्रोविजनल कम जो करेक्टर सर्टिफिकेट होता है वो लेके जाना है। वैलिड रिजर्व कैटेगरी का सर्टिफिकेट लेके जाना है। अगर आप हो किसी सर्टिफिकेट से, जैसे कि रिजर्व कैटेगरी के अंडर आते हो, जैसे कि कोई एस सी एस टी से, तो अपना रिजर्व्ड जो कैटेगरी सर्टिफिकेट होगा वो लेके जाएगा, ठीक है। बाकी माइग्रेशन सर्टिफिकेट, जैसे अगर आप के यू से नहीं हो, आपने कहीं और से की हुई है, क्लस्टर यूनिवर्सिटी ऑफ श्रीनगर से की हुई है, तब आपको ये लेके जाना है, ठीक है। के साथ आपको बताया गया है कि जो आपकी ये जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो ओरिजिनल होने चाहिए, ठीक है, जैसे कि मैंने आपको ऊपर बताया। बाकी आपको बहुत कुछ लिखा हुआ है जो आपको पॉइंट्स जो है वो ध्यान में रखने हैं। अगर आप किसी इन सर्विस कैंडिडेट हो तो आपको एनओसी जो है अपना बनवा के ले जाना है, सो that आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है वो आपका वेरीफाई करना है कंसर्न डिपार्टमेंट्स ने। उसके बाद देखो सिक्स पॉइंट लिखा हुआ है प्रोडक्शन ऑफ एन एफिडेविट, तो आपको सबको जो है एक एफिडेविट बनवा के लेना है फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट से। तो उस पर जो है आपको कुछ पॉइंट्स लिखवाने हैं, जो पॉइंट्स यहाँ पे छः पॉइंट्स दिए गए हैं वही पॉइंट्स आपको लिखवा के लेने हैं, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, आप खुद पढ़ो उसको, ठीक है। फिर उसके बाद हम देख सकते हैं कि जो आपको प्रोविजनल सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं उनने जो है अपना एडमिशन ऑनलाइन जो एडमिशन फॉर्म है वो ऑफिशियल साइट से डाउनलोड कर लेना है। W W dot Kashmir university dot N E T की ऑफिशियल साइट से जो है आपको एडमिशन फॉर्म डाउनलोड करना है। और कैसे करना है, अपना एंट्रेंस टेस्ट जो नंबर होगा, एंट्रेंस टेस्ट नंबर जो होगा वो आपको डाल के जो है वो डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। और जो उसके बाद मैं आपको बता दूँ कि आपको जो है क्या करना है कि जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं उनको अपने रेलेवेंट्स ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जो सर्टिफिकेट्स हैं और जो सेल्फ अटेस्टेड करके उनको जो है लेके जाना है, ठीक है। यहाँ पे काफ़ी स्टूडेंट डाउट में आ जाते हैं कि सेल्फ अटेस्टेड क्या होता है। तो सेल्फ अटेस्टेड का मतलब होता है कि जो आपकी कॉपीज़ है, जेरोक्स कॉपीज़ है, फॉर एग्जांपल आपका जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट है उसकी जेरोक्स कॉपी, उसके नीचे आपको अपना साइन कर देना है। जैसे आपको कुछ भी नाम है, फॉर एग्जाम्पल के नाम पे आपको कुछ भी नाम है, जैसे एक्स वाई जेड है तो आपको नीचे लिख देना है एक्स वाई जेड। अगर आपका ए बी सी नाम है तो ए बी सी लिख देना है। सो ऐसे करके जो आपको सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट जो है वो सारे के सारे लेके जाने हैं। और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट में सेल्फ अटेस्ट नहीं करना है आपको, जो आपकी जो जेरोक्स कॉपीज़ होंगी, जो फोटो स्टेट कॉपीज़ होंगी, उस पर जो है आपको वो सेल्फ अटेस्टेड करके देनी है, ठीक है। आपकी जो फीस है वो भी आपको पे करनी है और 22 से लेके 29 के बीच बीच ये आपको काम करना है, ठीक है। All the best, thank you for watching this video.